तो गाइस एक बार फिर से मैंने मंगा लिए एक और budget gaming PC. यहाँ पे देख सकते हो पीसी आ चुके हैं गाइस, flipkart से ये आए हैं। मैंने flipkart बिग बिलियन डे से इसे ख़रीदे हैं। काफ़ी सस्ता डील था गाइस, लगभग पाँच हज़ार कुछ रुपए में मैंने इस पीसी को परचेज़ किए हैं। और इसका अंदर केवल सीपीयू नहीं है, इसका अंदर मॉनिटर, keyboard, mouse सारा कुछ है, मतलब बाहर से कुछ भी खरीदने का ज़रूरत नहीं है। तो गाइस मैंने इसे ना कैमरा का सामने ही अनबॉक्सिंग करेंगे, क्योंकि इससे पहले एक बार flipkart का पीसी मैंने लिए थे तो वो भाई टूटा हुआ था सामने, फ़ैन का सामने, तो भाई वो रिटर्न नहीं कर रहा था। तो आज वही यार वीडियो दिखाएंगे अगर कुछ इशू आए तो। तो गाइस इसका एग्जैक्ट प्राइस क्या है और स्पेसिफिकेशन क्या है एक बार आपको दिखा देते हैं गाइस, मैं हर वीडियो में दिखाते हैं। तो ये रहा गाइस ऑर्डर, देख सकते हो रोनिक्स करके, और ये i3 four G B RAM है, देख सकते हो। तीस तारीख को मैंने ऑर्डर किया और ये सात अक्टूबर डिलीवर हुआ। तो दिखाते हैं गाइस, इसे ओपन कर लेते हैं। ओके देख देख लो भाई, लगभग पाँच सौ लोगों ने ऑर्डर भी दिया है और अभी भी इसका कीमत लगभग सात हज़ार और देखो कार्ड लगा के साढ़े छः हज़ार। तो उस समय शायद छः हज़ार के आसपास में गाइस मैंने इसे परचेज़ किए। तो ठीक है यार, छः हज़ार काफ़ी कम ही होते हैं, जो कि इसमें एक गेमिंग फ़ोन भी नहीं मिलता है। तो पाँच छः हज़ार रुपये यार गेम में लोग खर्च कर देते हैं, डायमंड उड़ा के अपना कॉस्ट्यूम वगैरह निकालते हैं। तो यार उतना पैसा बचा के अगर एक पीसी हो जाए, उसमें अगर गेमिंग चले, तो गाइस गेमिंग चलेगा या नहीं वो चीज़ हम देखेंगे। एफ पी एस वगैरह क्या कुछ मिलते हैं गाइस, सारा कुछ मैं आपको दिखाएंगे। तो चलो यार मैं इसे खोलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये रहा गाइस अपना छोरी। तो चलो इसे खोलते हैं। देख सकते हो अभी भी सील पैक है। यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पैकेजिंग तो किए हैं, ताकि यार जो डिलीवरी बॉय होता है ना भाई ऊपर से फेंकता है, ताकि यार टूटे फूटे ना, वो लोग जानता नहीं है ना इसके अंदर शीशा है, पीसी है या क्या है। तो चलो यार मैं इसे जल्दी जल्दी खोल लेते हैं। ओके तो गाइस यहाँ पे मैंने अनबॉक्सिंग कर लिए और देख सकते हो गाइस इसका अंदर सारा कुछ भेज दिए हैं। यहाँ पे कुछ लिखा है i3, क्या कुछ लिखा है, एक सौ अट्ठाईस जी बी पाँच सौ पचास। गाइस देखते हैं, ये रहा गाइस मॉनिटर, देख सकते हो इंटर का तरफ से ये मॉनिटर भेजा है। और ये भाई सील देखो कुछ ऐसा मिला है। ठीक है देखते हैं भाई अंदर में। ओके यहाँ पे भाई बॉक्स पैकिंग तो सही लग रहा है। ओके यहाँ पे एक मैनुअल दिया है, इसका तो कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे स्टैंड दिए हैं, केबल्स दिए हैं और एक केबल भी दिया है H D M I to H D M I. ठीक है, और मॉनिटर का साइज़ देख सकते हो गाइस कितना छोटा है यार ये मॉनिटर।
ये देख सकते हो गाइस, फ़ोन से तो बढ़िया ना, देख लो कितना छोटा है ये, कितना इंच का होगा गाइस, देखना पड़ेगा। यहाँ पे कहीं पे लिखा है सिक्सटी हर्ट्ज़ का मॉनिटर है और यहाँ पे कुछ नंबर्स वगैरह आप लोग देख सकते हो। अच्छा थर्टी नाइन सेंटीमीटर मतलब पंद्रह इंच का ये एलईडी मॉनिटर है। ओके तो गाइस ऐसा ही है, ठीक है। यहाँ पे गाइस नया ही लग रहा है, सारा कुछ सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी जो सामान है गाइस वो भी आपको मैं दिखाना चाहते हैं। ये रहा कीबोर्ड। ओके तो गाइस ये रहा, देख सकते हो कीबोर्ड, ये कौन कंपनी का है? ओ अच्छा, प्रोडोट, काफ़ी सही कंपनी है यार। इसका ऊपर मैंने वीडियो बनाया है ना इस कंपनी का कीबोर्ड। चलो इसे खोलते हैं भाई, काफ़ी गंदा लग रहा है यार पैकेजिंग, देख सकते हो, पता नहीं कहाँ पे पड़ा हुआ था ये, और ये खोल क्यों नहीं रहा है। ओके ओके यार अंदर में सही है, देख सकते हो गाइस कीबोर्ड तो काफ़ी सही लग रहा है भाई, देख लो एकदम टी वी एस का ऐसा एक तो कीबोर्ड आता है। तो ये नॉर्मल सा कीबोर्ड है गाइस, कोई आर जी बी वगैरह नहीं होगा इसमें। पीछे देख सकते हो सारा कुछ है, यहाँ पे एक स्टैंड भी दिए हैं, ठीक है, सामने ऊंचा करने के लिए, तो अच्छा ही है। प्रोडक्ट यहाँ पे लिखा है कुछ स्पेसिफिकेशन। ओके तो इसे मैं साइड में रख लेता हूँ गाइस। और क्या क्या मिला है वो भी आपको दिखाना चाहते हैं। अच्छा ये वाला रखो ना, बड़ा बॉक्स को हटाओ ना, इसे निकाल लेते हैं। ओके ओके तो गाइस ये रहा सीपीयू, ठीक है, और ये माउस मिला है और ये केबल मिला है सीपीयू का, तो आपको दिखा देते हैं गाइस। माउस देख सकते हो, फॉक्सिन का माउस दिया है, और ये क्या कुछ स्पेसिफिकेशन गाइस एक बार पढ़ना है तो पढ़ सकते हो। थ्री बटन दिया है और प्लग एंड प्ले ये सब लिखा है, और कुछ है यहाँ पे भाई पढ़ लेना यार इसका, और क्या दिखाएंगे। चलो इसे खोलते हैं और दिखाते हैं। ओके और कुछ है नहीं है। ओके तो गाइस ये रहा माउस, देख लो, ये सस्ता माउस है फिर भी ये काफ़ी सही लग रहा है, देख सकते हो। यहाँ पे ब्लू, ब्लैक और डीपीआई एडजस्ट एडजस्टेबल के लिए कोई बटन नहीं है, साइड में कोई बटन नहीं है, नॉर्मल माउस है गाइस, क्लिकिंग साउंड भी ठीक है। चलो यार इसे साइड में रख लेता हूँ और अभी देखेंगे यार सीपीयू को, है ना। तो ये रहा गाइस सीपीयू बॉक्स, कुछ इस टाइप का है। चलो इसे खोलते हैं। ओके काफ़ी सही से पैकिंग किया है यार, ये देख सकते हो। हेल्प करो थोड़ा सा।
ओके तो गाइस ये रहा सीपीयू, देख सकते हो काफ़ी छोटा है, इसमें कोई आरजीबी नहीं है। तो यार आरजीबी का क्या ज़रूरत है, अगर गेम चल जाए सही से तो आरजीबी बाद में भी लगा सकते हैं, कोई फ़ैन वगैरह। आरजीबी फ़ैन मिल जाते हैं, तीन चार सौ रुपये में फ़ैन मिल जाते हैं, तो आप लोग लगा सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो सारा कुछ सही है, कहीं पे डैमेज वैमेज नहीं है, डिलीवरी काफ़ी सही से हुआ है। ये फॉक्सिन का है, ये पीछे का पोर्ट्स वगैरह देख सकते हो गाइस। यहाँ पे एक वाईफाई डंगल दिए हैं, देख लो यहाँ पे सारा पोर्ट्स है, जो भी पोर्ट्स रहते हैं, ठीक है गाइस। और इस साइड में कहीं पे डैमेज नहीं है, ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे रियोनिक्स जो पीसी का कंपनी नेम वही लिखा है। सामने का डिज़ाइन भी काफ़ी सही लग रहा है गाइस। एक बार खोल के दिखाते हैं कि अंदर में क्या-क्या चीज़ दिए है ये लोग, ठीक है। तो गाइस अगर बजट हो जाए ना बाद में तो अपग्रेड कर सकते हैं पीसी में, एक और फ़ायदा जो हो जाते हैं हमेशा के लिए ना वो ये देख सकते हो गाइस। अंदर में जो मदरबोर्ड लगा हुआ है ना, ये एंटर का मदरबोर्ड ठीक ही है गाइस, एकदम नया है सारा कुछ। और यहाँ पे फॉक्सिन का यहाँ पे पीएसयू लगाया है, एक फ़ैन लगाया है जीवन का, देख सकते हो। और मेन चीज़ जो एसएसडी गाइस एक सौ अट्ठाईस जी बी का, ये दिखाओ, हाँ एक सौ अट्ठाईस जी बी का गाइस देख सकते हो यहाँ पे एसएसडी लगाया है। तो ठीक है गाइस, बाद में हम लोग अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे देखो भाई पोर्ट है, ठीक है, तीन तीन पोर्ट है, मतलब तीन S S D at a time चला सकते हैं इस पीसी में। तो बाद में पैसा आए ना उस, उस समय आप लोग बढ़ा भी सकते हैं। तो यार गेम वगैरह चलता है कि नहीं वो चीज़ देखना है। और क्या कुछ है, रैम, हाँ ये एक, एक ही रैम स्लॉट गाइस यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन रैम का साइज़ थोड़ा छोटा लग रहा है यार। ये कैसा रैम है एक बार खोल कर दिखाते हैं, रुको गाइस। ऐसा रैम तो मैंने पहली बार देखा है यार, आप लोग देखे हैं तो बताना। देख सकते हो भाई ये यहाँ पे क्या लिखा है भाई, दो चार चौबीस कुछ डेट वगैरह लिखा है। और ये भाई ये क्या है यार, तो कोई ना यार, देखो कितना छोटा है, नॉर्मल रैम जो होता है ना उससे छोटा है। तो हम लोग भाई देखेंगे चलता है कि नहीं। ओके तो चलो यार सारा कुछ असेंबल कर लेते हैं अपना टेबल में, इधर ले आओ। हाँ यहाँ पे गाइस सारा कुछ मैं सेटअप करते हैं अपना मॉनिटर का साथ, उसके बाद ही मिलते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं अपना सारा सेटअप कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ पे देख सकते हो इस पीसी का लुक कुछ इस टाइप का है। यहाँ पे जो मॉनिटर है ना ये काफ़ी छोटा है यार, पंद्रह इंची अभी का टाइम पे यार नहीं चलता है, एटलीस्ट बीस इंच होना ही चाहिए। तो कोई ना यार, जो भी चीज़ आए हैं देखते हैं ये चलता है या नहीं। तो मैंने पावर दे दिए, यहाँ पे देख सकते हो एंटर, क्योंकि ये एंटर का मॉनिटर। तो ये रहा गाइस पावर बटन, यहाँ पे प्रेस करेंगे और यहाँ पे एक ब्लू लाइट और एक रेड लाइट ब्लिंक हो रहा था। तो देखते हैं गाइस कितना जल्दी ये PC ऑन होते हैं। ओके, विंडोज़ आ रहा है। तो गाइस अभी तक आप वीडियो में बने हैं, यानी वीडियो आपको अच्छा लगे है तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लेना यार, सब्सक्राइबर बारी नहीं रहे, कब तक वन मिलियन में जाएंगे भाई पता नहीं। तो गाइस यहाँ पे देखते हैं कब तक ये ऑन होते हैं। ओके, लगभग 10 सेकंड के अंदर ये PC जो है ना गाइस ऑन हो चुके हैं। तो स्पीड तो ठीक ही है। तो गाइस अब देखते हैं क्या कुछ मिला है, जो चीज़ दिया है सीपीयू वगैरह कौन जनरेशन का, वो चीज़ गाइस देखने के लिए ना मेरे को जाना होगा टास्क मैनेजर में। ओके, एक बार मैं यहाँ से रिफ़्रेश कर लेते हैं और देख लो भाई कितना स्लो आ रहा है, ये देख सकते हो गाइस। ठीक है, फर्स्ट टाइम स्लो आ रहा था, अभी तो सही आ रहा है। ये रहा गाइस टास्क मैनेजर। ओके, या इसे ना बड़ा कर लेते हैं इस तरह से गाइस, और परफॉर्मेंस में जाएंगे यार, ये सीपीयू, तो CPU guys i3 two one two zero, तो ये कौन जनरेशन का भाई, ये फर्स्ट सेकंड या थर्ड जनरेशन का, जिसको पता है भाई कमेंट में बताना। और स्पीड three point three zero gigahertz का, मेमोरी यानी रैम देख सकते हो आठ जी बी, ठीक ही है गाइस। चार जी बी बता रहा था लेकिन आठ जी बी दे दिए गाइस, ये तो अच्छा हो गया ना। चार जी बी वहाँ पे लिखा था फोर जी बी रैम, लेकिन आठ जी बी मिला है गाइस, काफ़ी अच्छा बात है। डिस्क यहाँ पे देख सकते हो एक सौ अट्ठाईस जी बी, तो बाद में स्टोरेज चाहिए होगा ना तो एक ठो भाई खरीद लेना दुकान में। और ये PC है, इसमें आप लोग अपग्रेड कर सकते हो यार, ऐसा नहीं है कि एक सौ अट्ठाईस जी बी ऐसा ही रहेगा। बाद में पैसा देखो, एक टाइम में पैसा नहीं आते हैं तो बाद में जब पैसा आएगा तो बढ़ा लेना। यहाँ पे गाइस वाईफाई देख सकते हो, मैं जो डंगल दिया है ना उसी से ही ले रहा है, लैन आठ सौ दो पॉइंट ग्यारह ऐसा करके। तो इस इसमें भी काफ़ी अच्छा खासा स्पीड मिल जाता है गाइस, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो यार अभी जो है ना इस PC में हम लोग गेमिंग करेंगे और एक बार देख लेते हैं गाइस डिस्प्ले क्वालिटी कैसा मिलते हैं। ठीक है, यहाँ से कुछ यूट्यूब वीडियोस वगैरह प्ले करते हैं। ओके, तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो यूट्यूब, और मैं यहाँ पे कितना जल्दी जल्दी स्क्रॉल कर रहा है यहाँ पे देख लो भाई, एक बार भी रुक नहीं रहे। तो इंटरनेट स्पीड भी काफ़ी सही है। बहुत लोगों को ये डाउट रहता है ना कि इंटरनेट स्पीड कैसा मिलता है वाईफाई में जो डंगल लगाते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सही है। यहाँ से मैं ये वाला वीडियो प्ले करके आपको दिखा देते हैं। ओके, देख लो गाइस। तो गाइस मॉनिटर का जो क्वालिटी है ना, मॉनिटर का क्वालिटी ठीक है, लेकिन इसका जो साइज़ है ना भाई ये थोड़ा सा छोटा है। तो फिर भी यार छोटा मोटा गेम हम लोग खेल सकते हैं गाइस, ऐसा नहीं है एकदम बेकार है यार। फ़ोन से तो बढ़िया भाई, फ़ोन छः इंच सात इंच होता है, फिर भी ये पंद्रह इंच का मॉनिटर मिला है। तो सारा कुछ सेटअप है गाइस। अभी जो है ना इस PC में हम लोग अपना गेम्स डाउनलोड करेंगे। ये देखो भाई फोर के भी चल रहा है, ये देख सकते हो फोर के।
देख लो भाई नॉन स्टॉप यहाँ पे फोर के चल रहा है। तो चलो यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ और हम लोग यहाँ से गाइस ब्लू स्टेक्स को डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद free fire को डाउनलोड कर लेते हैं। और वो सब गाइस काफ़ी टाइम लगता है तो बार बार एक चीज़ आपको नहीं दिखाना चाहते हैं, डायरेक्ट हम गेम में ही मिलेंगे। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो जैसे कि मैंने इस PC में हम लोग का जो पॉपुलर free fire गेम है ना उसे डाउनलोड कर लिए और किस तरह से गाइस डाउनलोड करना है, की मैपिंग करना है, इसके ऊपर मैंने बहुत सारा वीडियोस बना हुआ है, अपना चैनल में जाके देख सकते हो। और अगर आप लोगों को ज़रूरत है तो वीडियो फिर से बनाएंगे। और यहाँ पे देख लो भाई प्रॉपरली वर्क कर रहा है और जो एफ पी एस मिल रहा है गाइस देख सकते हो थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के आसपास एफ पी एस मिल रहा है लॉबी में। तो गेम में गाइस थर्टी के आसपास एफ पी एस मिल जाएंगे, तो सही है गाइस। इस PC में जो कमियां मेरे को लगे गाइस, एक तो डिस्प्ले गाइस, यहाँ पे डिस्प्ले आप लोग देख सकते हैं जो कि मैंने अपना आईफोन 15 प्रो मैक्स से यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा है, लेकिन इसका जो क्वालिटी है ना गाइस उतना भी खास नज़र नहीं आ रहा है। देख सकते हो भाई कैसा धुंधला वाइट कलर का ऐसा हो गया ना, तो यार डिस्प्ले उतना भी अच्छा नहीं है। और ये रहा गाइस गेम प्ले, देख सकते हो मैंने इस PC से ही किए हैं। तो यार ट्रेनिंग कौन देखते हैं, तो मैंने स्टार्ट कर लिया एक Bermuda ranked solo versus squad game play. तो थोड़ा बहुत गेम प्ले भी देख लो और जो कमियां लगा गाइस इस PC में वो आप लोगों को बताएंगे कि ये PC लेना सही रहेगा या नहीं। तो गाइस आपको बता दें कि ये जो PC है ना बीच बीच में गेम प्ले रुक रहा था, तो गाइस वो सब सीन तो मैंने कट कर दिए। तो यार बहुत लोग बोल सकते हैं कि ये PC अच्छा नहीं है, तो गाइस 6000 का बजट में जो कि एक अच्छा खासा फ़ोन ये सब नहीं मिलते हैं, और यहाँ पे आपको सारा सेटअप मिल जा रहा है, एक सीपीयू, मॉनिटर, keyboard, mouse, सब कुछ यार आपको बाहर से कुछ भी लेने का ज़रूरत नहीं है। तो अभी का टाइम पे यार 6000 रुपया लोगों के पास बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है, लेकिन गाइस कुछ ऐसा लोग भी है जिसका पास 6000 रुपया अभी का टाइम पे भी बहुत ज़्यादा है। येस गाइस, मेरा जो सब्सक्राइबर है ना वो लोग 200-300 का सेटअप देखते हैं किस तरह से फ़ोन में माउस कीबोर्ड लगा के गेम खेला जाए, एक PC का जो मज़ा है ना वो उठाया जाए। तो गाइस मैं वैसा वीडियो बनाते हैं। और गाइस 6000 में जो PC यहाँ पे बिल्ड हुआ है आप लोग देख लिए गाइस, तो इसमें भी आप लोग PC का मज़ा उठा सकते हैं, लेकिन जो स्मूथनेस जो मिलता है ना एक PC से वो शायद इसमें ना मिले। लेकिन गाइस आप लोग इसमें गेम प्ले कर सकते हैं, सारा सेटिंग्स लो एंड करके आप लोग गेम प्ले कर सकते हैं। अगर आपका बजट ज़्यादा है तब तो यार PC का बजट भाई 10 लाख में भी PC build होते हैं, और यहाँ पे मैंने 6000 में PC build किए। तो गाइस अगर आप लोग इस PC को परचेज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो। मैंने flipkart से बाई किए, मैंने बिग बिलियन डे सेल का टाइम पे परचेज़ किए थे। अभी थोड़ा सा पाँच सौ रुपये ज़्यादा हो गया इसका कीमत, तो थोड़ा सा वेट कर सकते हो। अभी दिवाली का सेल आ रहा है तो उस समय आप लोग परचेज़ कर लेना, उस समय इसका दाम कम हो जाएंगे। तो गाइस इस PC में जो कमियां मेरे को लगा ना, सबसे पहले तो डिस्प्ले गाइस, इसमें यूज़ हुआ है 15 इंच डिस्प्ले जो कि इंटर का तरफ से, और इसका जो क्वालिटी गाइस मैंने शुरू में ही आप लोग को दिखा दिया कि इसका जो पिक्चर क्वालिटी उतना भी अच्छा नहीं लगा।
थोड़ा सा साइड से अगर हम लोग देखेंगे ना तो यार नेगेटिव जैसा आते हैं तो डिस्प्ले भाई उतना अच्छा नहीं है। बाकी गाइस कैबिनेट मेरे को अच्छा लगा, कैबिनेट भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी मजबूत है, आया है कहीं पे डैमेज नहीं हुआ। मैक्सिमम जो कैबिनेट आते हैं ना गाइस ऑनलाइन से वो डैमेज रहते हैं साइड से। साथ ही साथ गाइस जैसे कि बताया था इस पीसी में चार जी बी का रैम मिलेंगे। अनफॉर्चुनेटली मेरे को यहाँ पे आठ जी बी का रैम मिल गया गाइस, आप लोगों को मैंने दिखा दिए और इसका वजह से थोड़ा बहुत स्मूथनेस यहाँ पे गेम प्ले चल रहे हैं। लेकिन गाइस आप लोगों को मैं यही सजेस्ट करेंगे कि इस पीसी अगर आपको परचेज़ करना है तो बाद में एक और आठ जी बी रैम खरीद लेना यार, पाँच सौ रुपये में एक और आठ जी बी रैम मिल जाएंगे तो टोटल सोलह जी बी रैम हो जाएंगे ना, तो और अच्छा स्मूथनेस गेम प्ले आप लोग कर सकते हैं। तो यही था गाइस कुछ कमियां जो मेरे को लगा और मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए। बाकी जो keyboard mouse मिला है ना गाइस वो भी सही है, हालांकि उसमें आर जी बी नहीं है, फिर भी गाइस जो क्वालिटी मिला है ना वो काफ़ी सही है अकॉर्डिंग टू बजट, तो आप लोग ले सकते हो। तो गाइस यहाँ पे हो सकता है कि मेरे को जो आठ जी बी रैम मिल गया, आपको शायद चार जी बी रैम मिले, तब क्या करेंगे। देखो गाइस अभी का टाइम पे अगर चार जी बी रैम मिलेगा ना तो यार काफ़ी स्लो हो जाएंगे। तो आप लोग ये कर सकते हो कि सारा कंपोनेंट्स घर में बाय करके सोलह जी बी रैम बाय करो, उसके बाद मदरबोर्ड कैबिनेट वगैरह सारा कुछ बाय करके घर में भी बिल्ड कर सकते। लेकिन यहाँ पे आएंगे आपको दो प्रॉब्लम, एक तो किस तरह से असेंबल करना है वो आपको नहीं पता होगा, मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होगा, अगर आपको पता है तब तो अच्छा बात है। और अगर ये जो कंपोनेंट्स है ना गाइस एक एक करके आप परचेज़ करेंगे, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, उसके बाद मदरबोर्ड, तब मुझे लगता है कि एक डेढ़ हज़ार रुपया आपको एक्स्ट्रा पड़ जाएंगे। ये जो कंपनी है ना इतना कम दाम में कैसे दे रहा है, देखो सारा कंपोनेंट्स मिला के एक ही ऑर्डर में दे रहा है, उसको भी मल्टीपल ऑर्डर में अगर प्रोडक्ट सेंड करना है कस्टमर को पास तो टैक्स देना होता है गाइस flipkart अमेजन को, तो उसका भी लॉस होता है, है ना। लेकिन अपना सिस्टम जो है ना गाइस वो काफ़ी तगड़ा हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे सारा जो कंपोनेंट्स है ना वो मैंने खुद चॉइस करेंगे। तो गाइस अगर आपको बिल्ड करना नहीं आता है पीसी और आपको पीसी बिल्ड करना है ऐसा लो एंड पीसी, तो कोई दुकान में भी जा सकते हैं गाइस, कोई दुकान में जाके ढूंढ लेना, अपना शहर में होगा गाइस दुकान, तो वहाँ पे जाके पूछ लेना कि ऐसा लो एंड पीसी बिल्ड करेंगे। और गाइस सोलह जी बी रैम लगा लेना गाइस, रैम बहुत महंगा नहीं है, डी डी आर थ्री का रैम ऑलमोस्ट पाँच सौ रुपये में मिल जाते हैं। और C P U Intel i three ये काफ़ी स्लो है, एटलीस्ट i5 लगा लेना गाइस, वो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करते हैं। और इस पीसी का गाइस एक और कमियाँ ये है कि इसमें लगा हुआ है एक सौ अट्ठाईस जी बी का एस एस डी, जो कि एक साटा एस एस डी तो ठीक ही है, लेकिन यार एक सौ अट्ठाईस जी बी अभी का टाइम पे थोड़ा सा कम हो जाते हैं। और वहाँ पे तीन चार पोर्ट भी है, अगर हम लोग चाहें तो बाद में अपग्रेड भी कर सकते हैं। तो फिलहाल गाइस हम लोग यहाँ पे गेम प्ले वगैरह कर रहे हैं तो दिक्कत नहीं है गाइस, इसी से खेल सकते हैं, लेकिन बाद में एक एस एस डी या हार्ड डिस्क का ज़रूरत होगा गाइस, तो वो भी आपको ऐड करना है।
अगर आपको हार्ड डिस्क लेना है एटलीस्ट हज़ार बारह सौ में आपको पाँच सौ जी बी का हार्ड डिस्क मिल जाएंगे। तो हार्ड डिस्क गाइस स्लो होते हैं, एस एस डी थोड़ा सा फास्ट होते हैं। तो अगर आपको गेमिंग वगैरह करना है तो बेहतर है कि आप एक एस एस डी लगा ले गाइस आपका सिस्टम में, वो अच्छा रहेंगे। और इसी के साथ ही गाइस वीडियो जो है ना ऑलमोस्ट अठारह मिनट से ऊपर हो चुके हैं। तो मैंने इस पीसी में एक low end budget gaming PC buy किया, उसका अनबॉक्सिंग, सेटअप और यहाँ पे गेम प्ले गाइस बीस किल से ऊपर हो चुके हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो एक लाइक कर देना, और आप आगे भी इस टाइप का वीडियो देखना पसंद करेंगे तो अपना चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो गाइस ये सब पीसी जो है ना मैं अपना पैसा से ही खरीदते हैं और कोई दुकान का साथ मैंने लिंक करके रखे हैं, वहाँ पे बेचते हैं लगभग दो तीन हज़ार रुपये हर प्रोडक्ट में मेरा लॉस होते हैं। तो गाइस आप लोगों का सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है। अगर वीडियो में अच्छा खासा व्यूअर्स आए, लाइक कमेंट आए ना, तो बड़ा बड़ा कंपनी जैसे कि एसूस हो गया, एम एस आई हो गया, एसर, डेल और भी बहुत सारा कंपनी है जो कि प्रोडक्ट जो है ना गाइस मेरा पास भेजेंगे रिव्यू करने के लिए। और बहुत टाइम ऐसा होता है कि प्रोडक्ट वो लोग नहीं लेते हैं एक बार रिव्यू करने के बाद। तो गाइस मैं उस समय बहुत सारा गिव अवे वगैरह कर सकते हैं, और गाइस हर समय गिव अवे हम नहीं कर सकते हैं। ये जो प्रोडक्ट है ना काफ़ी महंगा हो जाता है गाइस, छः सात हज़ार रुपये गाइस इसका कीमत है। वैसे एक गिव अवे गाइस पेंडिंग में है, बहुत ही जल्दी उसका गिव अवे हम अनाउंसमेंट करेंगे। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है यार, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये था गाइस एक budget gaming PC सेटअप, आप लोग इसे परचेस कर सकते हो flipkart से। इसका लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग सर्च कर सकते हो रोनिक्स पीसी करके, वहाँ से भी आप लोग बाय कर सकते हो। अभी फिलहाल इसका जो दाम है ना गाइस पाँच सौ छः सौ रुपये ज़्यादा है। अगर आप लोग वेट कर सकते हो दिवाली सेल तक तो वहाँ पर शायद थोड़ा सा और कम हो जाएंगे, पाँच सौ हज़ार रुपये और कम हो जाएंगे गाइस। तो छः हज़ार का बजट में गाइस ये पीसी आपको मिल जाएंगे। तो आप लोग ले सकते हो गाइस, कुछ कुछ अपग्रेड करने का ज़रूरत है इस पीसी में। तो एक बार में नहीं होते हैं पैसा सबका पास, तो बाद में जब पैसा आएगा उस समय रैम को अपग्रेड कर सकते हो, बाकी जो कंपोनेंट्स है ना आ, कुछ कुछ अपग्रेड कर सकते हो, तो आप लोग ले सकते हो। तो यहाँ पे गाइस मैंने सारा कुछ बता दिए, क्या कहाँ पे कमियाँ हैं वो भी बता दिए। अगर कुछ छूट गया ना गाइस तो कमेंट में बताना, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करते हैं। और इसी के साथ ही गाइस यहाँ पे मेरा पच्चीस किल से ऊपर हो चुके हैं। अगर इस गेम को बुया कर लेंगे ना तो तीस किल का आसपास तो होना ही चाहिए। तो एक वीडियो में गाइस आप लोगों को दो कंटेंट मिल गया गाइस, एक तो गेम प्ले और एक पीसी जो मैंने अनबॉक्सिंग की है। तो एटलीस्ट अभी तो यार वीडियो को लाइक किया करो। साथ ही साथ गाइस मैं यहाँ पे जितना भी किल किए हैं ना, मैक्सिमम किल हेडशॉट का साथ ही किए हैं। और बहुत लोग कमेंट करते हैं कि विश्वास भाई अपना जो की मैपिंग, अपना जो सेंसी है वो बताओ। यस गाइस, अगर इस वीडियो में दस हज़ार से ज़्यादा लाइक आ जाए ना तो मैं अपना सेंसी और अपना जो की मैपिंग है गाइस सारा कुछ रिवील करेंगे और आप लोगों को दे देंगे। तो गाइस यहाँ पे बने रहना वीडियो का एंड तक, कितना किल होते हैं और बुया मिलता है कि नहीं। साथ ही साथ गाइस लो एंड पीसी में किस तरह से मैं इतना स्मूथ तरीके से गेम प्ले करते हैं गाइस, ये जो कमेंट है ना मेरा पास ये भी बहुत आते हैं। तो गाइस अभी जो है ना पीसी अनबॉक्सिंग ये सब छोड़ के टिप्स एंड ट्रिक्स टाइप का वीडियो बनाना होगा। तो कोई ना यार मैं वीडियो बना दूंगा। अगर इस वीडियो में दस हज़ार से ज़्यादा लाइक मिले ना तो सारा कुछ बताऊंगा। एक तो मैं अपना की मैपिंग और सेंसी रिवील करेंगे, साथ ही साथ गाइस लो एंड पीसी में किस तरह से अल्ट्रा स्मूथ गेम प्ले कर सकते हैं, कौन सा एमुलेटर और उसका क्या वर्जन है, सारा कुछ बताएंगे गाइस। तो कमेंट करना और कमेंट में बताना गाइस, आप लोगों का नीड है तब भी मैं वीडियो बनाऊंगा। और ये जो पीसी है गाइस ये आपका बजट का अकॉर्डिंग हुआ है कि नहीं गाइस ये भी बताना, यानी आपका बजट क्या है, बीस हज़ार तीस हज़ार जो भी आपका बजट है वो लिख देना। मैं कोशिश करेंगे गाइस अगला जो पीसी हम बिल्ड करेंगे ना वो आपका बजट का अकॉर्डिंग ही हो। तो यहाँ पे गाइस मेरा ऑलमोस्ट उनतीस किल हो चुके हैं, अभी भी चार एलाइव। तो अगर आपको स्लो वर्सेस स्क्वाड खेलना है गाइस वहाँ पे ना थोड़ा बहुत आईक्यू का भी इस्तेमाल करना होता है। यहाँ पे देखो मैं पीछे से आया, इसको मार दिए, ये सामने देख रहा था, ठीक है। और यहाँ पे देखो चारों तरफ से भाई गाड़ी लेके घूम रहे और यहाँ पे मैं पत्थर का ऊपर हूँ, नहीं तो भाई वो लोग गाड़ी से ही मार देगा। तो थोड़ा बहुत आईक्यू लेके भी चलना है। अब कितना भी अच्छा खेल ले, कितना भी अच्छा हेडशॉट मार ले, क्योंकि सामने चार बंदा रहेंगे, वो बॉट क्यों ना हो गाइस, वहाँ से आपको मतलब चार गुना डैमेज आ आएंगे ना गाइस। तो चारों तरफ ध्यान रखना होता है, कभी-कभी आपको लड़ने नहीं जाना है, पीछे आ जाना है, ये सब ध्यान रखना होता है। तो चलो यार कोई ना, इसी के साथ ही आज का वीडियो को मैं यहाँ पे एंड कर रहा है। यहाँ पे तीस किल हो चुके हैं। तो चलो यार बाय।
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.